आखिरकार दिल्ली वालों को राहत मिल ही गई। राहत कोरोना से नहीं बल्कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिहाज से। कल तक दिल्ली में बसें और मेट्रो आधी क्षमता के साथ ही चल रही थीं, जिससे रोजाना आने जाने वालों को काफी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा था और घंटों बसों और मेट्रो का इंतजार करना पड़ रहा था। दिल्ली सरकार ने लोगों की परेशानियों को देखते हुए कल नई कोविड गाइडलाइंस जारी की थीं, जिसके तहत लोकल बसें और मेट्रो रेल अपनी पूरी क्षमता के साथ चल सकेंगी। हालांकि बसों और मेट्रो में सीटिंग कैपेसिटी से ज्यादा सवारी नहीं चढ़ सकेंगी, यानी कोई भी सवारी खड़े होकर सफर नहीं कर पाएगी। जहां एक ओर कल तक बस स्टैंड्स पर भीड़ और मेट्रो स्टेशनों पर लंबी कतारें देखने को मिल रही थीं, तो आज माहौल बदला बदला नजर आया। बस स्टैंड्स पर ज्यादा भीड़ भी नहीं नजर आई और लोग भी आराम से अपने अपने गंतव्य की ओर जा पा रहे थे। लोगों का कहना है कि कोविड के चलते बसों में पचास परसेंट कैपेसिटी कर तो दी थी, लेकिन बसें थोड़ी ना बढ़ा दी थीं, बसें तो उतनी ही थीं, इसी वजह से दिक्कत हो रही थी। आप भी सुनिए अब दिल्ली वालों का क्या कहना है।
फिफ्टी परसेंट बस में होता क्या है, एक बस में अठारह या बीस से ज़्यादा तो सवारी जा नहीं सकता। इसमें बहुत सारा दिक्कत हो रहे थे क्योंकि बस भी इतना नहीं है। ऐसा तो नहीं है कोरोना हो गया तो इसको बढ़ा दिया, बस इतना तो ज़्यादा नहीं है। तो लोगों को तो ऑफिस टाइम पे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी। अब तो ये ये नॉर्मल चल रहा है तो अच्छा है, इसे चलते रहे तो ठीक रहेगा। हाँ, जो सोशल डिस्टेंसिंग के साथ साथ ऐसा चलते रहो तो ठीक रहेगा।
दिल्ली वालों को भले ही आने जाने में अब दिक्कतों का सामना न करना पड़ रहा हो, लेकिन देश की राजधानी में जिस तरह रोजाना कोरोना के मामले सामने आ रहे हैं, उन्हें देखते हुए कुछ समय तक दिल्ली को थम जाना ही बेहतर होगा। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? क्या सरकार को दिल्ली में अब संपूर्ण लॉकडाउन लगा देना चाहिए? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं।